तो दोस्तों आज है फोर्थ मई 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर्स के बारे में, जो कि आज की डेट पे बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट आया और जिसके थ्रू ये सारे कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है इन फ्यूचर पे। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों चलिए मैं आपको सीधा न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ, बट आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों जैसे कि हमने देखा कि लास्ट एक साल हो, डेढ़ साल हो, यहाँ पे जितने भी डिफेंस सेक्टर की कंपनी की शेयर है मल्टी बैगर रिटर्न कमा के दिया अपने शेयर होल्डर को, चाहे वो मझगांव डॉक हो सकता है जो कि लास्ट एक साल पे 200% रिटर्न दिया, या हो सकता है एच एल लास्ट एक साल पे जो कि 166% रिटर्न दिया, या हो सकता है वो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी बेल लास्ट एक साल पे हमने देखा 120% का रिटर्न दिया। तो जैसे कि वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया ना कि लगभग 80 से 100% रिटर्न, तो ये सारी शेयर आपको लगभग वही 80-100%, कोई कोई शेयर तो 200-300% तक भी रिटर्न दिया। अब इसके पीछे मेन रीज़न है कि सरकार की जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स है, सरकार की जो प्रेजेंट पॉलिसीज़ है या फॉरेन पॉलिसीज़ है, जिसके थ्रू लगातार इन्वेस्टमेंट हो रहा है इस पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर, ठीक है। तो दोस्तों आज की डेट पे कुछ ऐसा न्यूज़ निकल के आया कि इंडिया इंडोनेशिया, जो कि इंडिया से थोड़ा सा दूर में ही है, मतलब पड़ोसी आप नहीं बोल सकते बट थोड़ा सा डिस्टेंस में ही है, ज़्यादा दूर नहीं। India Indonesia defence industry partnership get big boost. जी हाँ दोस्तों, इंडोनेशियन जो डिफेंस है उसके साथ साथ इंडिया डिफेंस कुछ कंपनीज के बीच में यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ। आइए थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं यहाँ पे आर्टिकल्स में क्या लिखा हुआ है। ये देखिए, फर्स्ट एवर, ये पहली बार दोस्तों होने जा रहा है, first ever India Indonesia defence industry exhibition cum seminar, okay, was organised in Jakarta thirty April 2024। तो आज से लगभग 4 दिन पहले दोस्तों ये ऑर्गेनाइज हुआ था। Very good. By Embassy of India, अच्छा, Ministry of Defence, Government of India and Ministry of Defence, Republic of India Indonesia, which mark a keystone bilateral defence cooperation event in the series of programs being organised during the 75th year of establishment of diplomatic ties between the two maritime neighbours. Maritime neighbours इसलिए बोला क्योंकि देखिए इंडोनेशिया के साथ इंडिया का बॉर्डर के साथ मतलब कोई कनेक्टेड नहीं है, बट अगर हम, अ, सामुद्रिक रूट में बात करें, मतलब समुंदर के रूट में, तो वहाँ पे दोस्तों मैरीटाइम हम नेबर आप कंसिडर कर सकते हो। तो दोस्तों ये दोनों देश के भीतर बहुत सारे बाईलैटरल यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ अलग-अलग कंपनीज के साथ। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि इंडिया की जो एक बहुत ही फेमस मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल डिफेंस सिस्टम हो या ब्रह्मोस मिसाइल हो, अलग-अलग वेरिएंट है, उसके साथ दोस्तों यहाँ पे कुछ, अ, यहाँ पे इंटरेस्ट दिखाया बहुत सारे इंडोनेशियन कंपनीज़ ने। यहाँ पे बहुत सारे कंपनी को फ़ायदा भी मिलेगा, चाहे वो लार्सन एंड टुब्रो हो सकता है, भारत डायनामिक लिमिटेड हो सकता है, बेल हो सकता है, जो कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करता है। उसके साथ साथ और भी बहुत सारे सेगमेंट के ऊपर। तो देखिए ये बहुत अच्छी अपडेट है, मैं बोलूँगा एक्चुअली इस टाइप की जो पार्टनरशिप में ना दोनों ही देश की जो कंपनीज है उनको बेनिफिट मिलेगा इक्वली।
और हाल ही में हमने ये भी देखा कि इंडिया की जो डिफेंस एक्सपोर्ट है करीब करीब बत्तीस परसेंट ऊपर पहुंच चुका है, जो कि अपना ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो, ये आज से लगभग कुछ टाइम पहले का अपडेट है, मतलब एक महीने पहले की अपडेट है। ये देखिए फर्स्ट अप्रैल का अपडेट, जब हमने देखा था इंडिया की डिफेंस एक्सपोर्ट का डेटा आउट हुआ था, बिजनेस का अपडेट आउट हुआ था, वहाँ हमने देखा फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फोर में दोस्तों ऑल टाइम हाई पे पहुंच गया, जो कि साढ़े बत्तीस परसेंट की ग्रोथ। अब देखिए इसके पीछे बेसिकली जो रीज़न है इंडिया की फॉरेन पॉलिसीज़, इसके पीछे रीज़न है इंडिया की प्रेजेंट टाइम जो स्कीम्स है, पॉलिसीज़ है, या जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है इस सेक्टर के ऊपर, और जिसके चलते हमने देखा कि ये सेक्टर में बम्पर ग्रोथ देखने को मिला। यहाँ पे देखिए एक और यहाँ पे आपकी जो कि एक मिनिस्टर है उनकी तरफ से स्टेटमेंट भी दिया कि under Modi defence sector has progress strongly. बात तो एकदम सही है। तो देखिए ये सारे न्यूज़ के चलते ना ये सारे कंपनी को फ़ायदा मिलेगा। अल्टीमेटली अगर हम बात करें, जो मुद्दे की बात है, कंपनी को फ़ायदा मिलेगा, जो कि मैं आपको आज से लगभग एक साल डेढ़ साल पहले से भी लगातार आपको रिकमेंड करता कि ये सारी कंपनी आप देखिए यहाँ पे हो सकता है कि बहुत सारे शेयर मैं लिस्ट में ऐड नहीं किया, अदरवाइज काफ़ी लेंथी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे कंपनी, चाहे वो डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड बड़े कंपनी हो, एकदम छोटे लेवल की कंपनी हो, मिड साइज कंपनी हो, सारे कंपनी को फायदा मिलेगा। आइए अब एक एक करके शेयर्स का नाम और शेयर्स में क्या कर सकते हैं वहाँ पे हम थोड़ा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी वीडियो को थोड़ा सीरियसली देखना। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो जो इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हैं तो वो तो अनजान नहीं है I think कि ये शेयर मैं एकदम से डे वन से लेकर अभी तक लगातार रिकमेंड किया। अब इसके पीछे रीज़न भी है, because company जो है basically fighter aircraft, fighter helicopter हो गया, ड्रोन्स के ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है और फ्यूचर के लिए बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट, बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। तो जिसके चलते हमने देखा शेयर में भी अच्छा यहाँ पे रिटर्न दिया, चाहे पाँच साल हो सकता है, चाहे जब से ये शेयर बाजार में लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक हो सकता है। हाल फिलहाल पे हमने देखा शेयर जो है चार हज़ार के ऊपर अपना ऑल टाइम हाई टच किया। अभी जो है लास्ट दो तीन दिन से थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखने को मिला, जो कि अच्छी बात है। जो न्यू इन्वेस्टर्स है या बोल सकते हो कि जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए मैं बोलूँगा प्राइम टाइम है, इसी कंसोलिडेशन वाला टाइम पे ही आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। बट हाँ, साथ में कुछ अमाउंट भी हाथ में रख देना ताकि अगर शेयर में करेक्शन होता है, गिरावट होता है, तो आप चाहते हो यहाँ पे बीओडी स्ट्रेटजी यानी बाई ऑन डे में बाई भी कर सकते हो। ये दोस्तों रफली मैं आपको बोल दिया, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी मझगांव डॉक। अच्छा, आप या ये मत बोलना कि सर यहाँ पे Cochin shipyard, garden reach shipyard को क्यों ऐड नहीं किया, तो ये सारी अच्छी कंपनी है। बेसिकली एक ही शेयर को मैं पिक किया, ठीक है। आप चाहे तो इसको मतलब यहाँ पे गार्डन रीच शिप बिल्डर को भी कंसिडर कर सकते हो, कोचिन शिपयार्ड को भी कंसिडर कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। ये तीनों कंपनी अच्छी कंपनी है, बेसिकली नेवल बेस्ड प्रोडक्ट यानी नेवी के लिए जो प्रोडक्ट है वो मैन्युफैक्चर करता है, ठीक है। मझगांव डॉक भी हमने देखा रिसेंट टाइम में अपना ऑल टाइम हाई टच किया था ढाई हज़ार के जस्ट ऊपर आके, और उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन एंड थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखने को मिला। ये भी मैं बोलूँगा एक बहुत अच्छा आइडियल टाइम है शेयर में इन्वेस्ट करना। बट ये जो भी मैं आपको गाइड कर रहा हूँ या सजेस्ट कर रहा हूँ ना, ये हमेशा लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट देगा, ठीक है। ये मत सोचना कि अभी मैं आपको बोल रहा हूँ मतलब एक महीने दो महीने बाद आपका पैसा दुगना हो जाएगा, तो ये आपकी सोच गलत है। मैं बार बार बोलता हूँ कि लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है वो आपको धीरे धीरे नेक्स्ट पाँच साल दस साल में ही आपको इसके ऊपर इंपैक्ट डालता हुआ नजर आएगा। मेरे बात को अच्छे से पकड़ने की कोशिश करना, मैं शॉर्ट टर्म बेसिस पे नहीं बोल रहा हूँ। अगर आपका मिनिमम टारगेट चार साल पाँच साल है तभी इन्वेस्ट कीजिए। हाँ, अगर साल, साल में आपको दुगना रिटर्न मिल गया तो आपकी एडवांटेज है, ठीक है। तो जिस वजह से मैं बोलूँगा। बाकी बात करें बेल, ये भी अच्छी कंपनी है। हाल ही में हमने देखा बेल भी अपना ऑल टाइम हाई टच किया दो सौ इकतालीस रुपये पे, और शेयर देखिए लास्ट डे लगभग उसी लेवल के आसपास ही ट्रेड कर रहा है लास्ट पाँच दिन पे, थोड़ा सा करेक्शन के साथ थोड़ा सा कंसोलिडेशन। तो ये शेयर के साथ भी आप चाहे तो जा सकते हो, बट हाँ ये बात भी बार बार मैं बोल रहा हूँ कि बाई ऑन डिप में बाई करने के लिए तैयार भी रहना, कि अगर सडन शेयर में गिरावट हो गया तो यहाँ पे ये मत बोलना कि सर आपने फंसा दिया ये वो फलाना फलाना, ऐसा नहीं है। मैं बार बार बोलता हूँ कि लॉन्ग टर्म का टारगेट रखिए, साथ में बाई ऑन डिप में बाई भी कीजिए, मतलब जो पूरा अमाउंट है वो एक साथ इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। नेक्स्ट शेयर बात करें भारत डायनामिक लिमिटेड, ये शेयर भी आप देख लीजिए अच्छी कंपनी है। हाल ही में ये कंपनी भी अपना ऑल टाइम हाई को टच किया दो हज़ार सतानबे रुपये पे। अब बीच में हमने देखा था मार्केट थोड़ा बहुत करेक्ट भी हुआ, थोड़ा शेयर में भी करेक्शन देखने को मिला, थोड़ा सा कंसोलिडेट भी किया। लास्ट दो दिन से शेयर जो है वही उन्नीस सौ पचास दो हज़ार के आसपास कंसोलिडेशन कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप चाहे तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ प्राइवेट कंपनी जैसे कि डेटा पैटर्न्स, ये भी अच्छी रिटर्न देने वाला शेयर है, ना केवल पीएसयू कंपनी इस सेक्टर में, चाहे वो प्राइवेट हो पीएसयू हो, सारी कंपनी आप देख लीजिए मल्टी बैगर साबित हो चुका है। ये शेयर भी आप देख लीजिए, ज़्यादा पुराने बात नहीं है, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस मतलब बाईस तेईस, सिर्फ और सिर्फ कितना ढाई साल के आसपास हुआ है। ढाई साल में देखिए कोई शेयर अगर दो सौ बिरासी परसेंट की रिटर्न दिया मतलब अपने आप में बहुत अच्छी बात है। हाल फिलहाल में ये शेयर भी तीन हज़ार दो सौ के ऊपर अपना ऑल टाइम हाई टच करने के बाद इसमें भी थोड़ा सा हमने देखा करेक्शन देखने को। अब देखिए ये होगा ही, कोई भी कंपनी देखिए हमेशा तो ऊपर ना जा नहीं सकता। जैसे कि तेज़ी मार्केट के एक पार्ट है, एक शेयर का एक पार्ट है, उसके बाद करेक्शन होगा वो भी एक पार्ट है, उसके बाद देखिए शेयर करेक्शन यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा वो भी मार्केट का एक पार्ट है, ठीक है। तो आपको हर एक पार्ट को ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है और बस मौका ढूंढने की ज़रूरत है। कौन सी टाइम पे, जब शेयर में करेक्शन होगा, जब शेयर स्टेबल रहेगा, कंसोलिडेट करेगा, तब आपको मौका ढूंढना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे अस्त्र माइक्रोवेव प्रोडक्ट लिमिटेड, ये भी अच्छी कंपनी है। चाहे एक महीने की बात करें, शेयर देखिए अपना ऑल टाइम हाई टच करने के बाद थोड़ा सा नीचे देखने को मिला, देखिए शेयर जो है सात सौ उनतीस पे, ठीक है। ये शेयर भी आप देख लीजिए एक साल पे कितना सौ परसेंट को रिटर्न दिया, एक सौ तेरह परसेंट के आसपास। तो सारी अच्छी कंपनियां, हो सकता है कि आपके पोर्टफोलियो में ऐसे बहुत सारे डिफेंस सेक्टर की कंपनी है जो यहाँ पे मैं इंक्लूड नहीं किया, जैसे कि भारत फॉर्ग हो गया, अच्छी कंपनी है, जैसे कि वो क्या नाम है, द्रोणाचार्य हो सकता है, ठीक है, ड्रोन, ड्रोन सेक्टर से बहुत सारी कंपनीज भी है। तो वो सारी कंपनी अच्छी कंपनी है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मैं ऐड नहीं किया मतलब वो ख़राब, ऐसा नहीं है। यहाँ पे तो मैं गिन चुन के छः सात कंपनी को ऐड किया, जैसे कि एक और शानदार कंपनी जो कि एरोस्पेस के ऊपर काम करते हैं, तनेजा एरोस्पेस एंड एविएशन, ये शॉर्ट फॉर्म इसका टाना, टी ए एन ए ए, ठीक है। तो ये शेयर भी हमने देखा कि लास्ट एक साल पे देख लीजिए दो सौ पचपन परसेंट के रिटर्न दिया। तो अच्छी कंपनी, सारी कंपनी अच्छी कंपनी, और इसको इक्वली बेनिफिट मिलेगा। ऐसा नहीं कि किसको कम ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ऐसा नहीं है, सबको दोस्तों इक्वली बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है, फॉरेन पॉलिसीज़ है, स्कीम्स है, उसके थ्रू ये सारी कंपनी को फायदा मिलेगा। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो भी शेयर आपके सामने प्रेजेंट किया, इसमें अगर कोई भी शेयर को आपको इंडिविजुअली जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है, ताकि आगे मुझे मालूम पड़े कि कौन सी शेयर आप लोग चाहते हैं कि मैं इंडिविजुअल वीडियो पोस्ट करूँ, ठीक है। बाकी कोई भी आपका डाउट्स वगैरह है, कोई क्वेरीज है, कमेंट करके क्लियर करना। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।